हम बात कर रहे हैं जेपी पावर की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो छोटे मोटे अपसाइड के साथ ही स्टॉक ने क्लोजिंग हमको दिखाई है। इससे पहले स्टॉक ने उन्नीस रुपये पचास पैसे, उन्नीस रुपये साठ पैसे की लेवल से रिजेक्शन लिया, एक जंप आया, अगेन रिजेक्शन के साथ अपने इस लो को ब्रेकडाउन किया है। लेकिन इस ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक हमको बाउंस बैक दिखा सकता है, जिस तरह से हमको यहाँ देखने के लिए मिला है। हम चार्ट पैटर्न पर इस तरफ देखें तो पता चलता है कि इससे पहले स्टॉक ने सोलह रुपये चालीस पैसे, सोलह रुपये पचास पैसे की लेवल से रिजेक्शन लिया था, तो उसी लेवल पर सपोर्ट लेकर अगेन रिकवरी के साथ स्टॉक ने क्लोजिंग दिखाई है। यहाँ से हमको बाउंस बैक दिखा सकता है। अगर गिरावट आती है तो इमीडिएट सपोर्ट का काम करने वाला है इसका रिसेंट लो, और इसको ब्रेक डाउन कर गया तो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा सोलह रुपये का लेवल, जहाँ से इससे पहले स्टॉक रिजेक्शन फेस कर चुका है। और आखिरी सपोर्ट की बात करें तो इसका जो लो है चौदह रुपये चालीस पैसे का लेवल, ये आखिरी सपोर्ट रहेगा। इसको ब्रेकडाउन कर गया तो फिर बड़ी गिरावट जेपी पावर दिखा सकता है। सोलह रुपये पचास पैसे के लेवल से स्टॉक ने रिकवरी दिखाई। गिरावट आती है तो सोलह रुपये पचास पैसे या सोलह रुपये किसी एक लेवल से हमको बाउंस बैक दिखा सकता है। यहाँ से बात करें टारगेट की तो इमीडिएट टारगेट बनेगा सत्रह रुपये अस्सी पैसे और अठारह रुपये का लेवल, और इस बाउंस बैक के साथ स्टॉक अठारह रुपये पचास पैसे तक के टारगेट दिखा सकता है। और हम देख सकते हैं कि इस लेवल से जब स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है तो आपने रिसेंट लो को ब्रेक डाउन किया है, तो अब स्टॉक को लगातार तेज़ी के लिए अठारह रुपये पचास पैसे की लेवल को ब्रेकआउट करके ऊपर सस्टेन होना है। अगर इसको ब्रेकआउट करके ऊपर सस्टेन हो गया तो फिर अगेन स्टॉक उन्नीस रुपये साठ पैसे की लेवल को ब्रेकआउट करके हमको बीस रुपये से लेके बाईस रुपये चालीस पैसे तक के टारगेट दिखा सकता है। लेकिन कंडीशन को हम डिस्कस कर चुके हैं, इस लेवल को ब्रेकआउट के बाद ऊपर सस्टेन होना।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।